Cineink podcast.
नमस्कार, आदाब। Kitaab Kaulum के नए एपिसोड के साथ मैं हूँ Achala Sharma. बातें किताबों की और किताबें लिखने वालों की। किताब शब्दों की नदी है जो घेरे है पूरे ब्रह्मांड को। किताब जीवन का ब्रह्मांड है, जीवन जो सुलझाता है अनुभवों के धागे, अनुभव जीने के, देखने के, अभिव्यक्ति के। किताब नदी है, बहती रही है, बहती रहेगी, आबाद अनवरत। मेरे लिए किताब कभी पुरानी नहीं पड़ती, जितनी बार पढ़ो नई सी लगती है। प्रेमचंद का गोदान मैं कॉलेज के ज़माने से लेकर अब तक कई बार पढ़ चुकी हूँ। उपन्यास का अंत मुझे हमेशा विचलित करता है। घर में एक गाय लाकर बांधने की अधूरी इच्छा लिए हुरी ने जब आंखें बंद की तो हीरा ने कहा, भाभी दिल कड़ा करो, गोदान करा दो, दादा चले। और कई आवाजें आईं, हाँ हाँ गोदान करा दो, अब यही समय है। धनिया यंत्र की भांति उठी, आज जो सुतली बेची थी उसके बीस आने पैसे लाई और पति के ठंडे हाथ पर रखकर सामने खड़े दाता दीन से बोली, महाराज घर में न गाय है न बछिया न पैसा, यही पैसे हैं, यही इनका गोदान है। और पछाड़ खाकर गिर पड़ी। कैसी विडंबना है, जिसका सारा जीवन निर्धनता और कठिनाइयों के बीच गुजरा हो, उसकी परलोक यात्रा को सरल बनाने का कैसा धार्मिक आडंबर। हाल में पढ़ी एक नई किताब ने भी मुझे विचलित किया और वो किताब है Anil Yadav की Gau Sewak, जो 2020 में rajkamal प्रकाशन से छपी है। Gau Sewak 21वीं सदी की रचना है और इसलिए उसमें 21वीं सदी की गरीबी और मजबूरी का व्यापार करने वाली सांप्रदायिक राजनीति का चेहरा भी है। जिन लोगों ने अब तक Gau Sewak नहीं पढ़ी, उनकी खातिर मैंने Anil Yadav से जानना चाहा कि Gau Sewak का प्लॉट क्या है।
उनसे औपचारिक तौर पे यही कहा जा सकता है कि एक तथाकथित गौरक्षक राष्ट्रवादी चलता पुर्जा आदिवासी है जो दरअसल गायों की तस्करी करता है। ग्राम प्रधान का चुनाव जीत चुका है और अब स्टेट असेंबली का चुनाव जीतना चाहता है। उसके सामने उसकी पार्टी ने शर्त रखी है कि वह एक मुसलमान की लिंचिंग कराकर अपने इलाके में मुसलमानों के प्रति नफरत फैलाए, धार्मिक ध्रुवीकरण करे तभी उसको टिकट मिलेगा। वह एक गरीब मुसलमान लड़के को मारने की पूरी तैयारी भी कर लेता है, लेकिन तभी एक बैगा या पुजारी के विरोध के कारण उसका खेल बिगड़ जाता है। यह जंगल में बसे उन आदिवासियों तक जो हिंदू भी नहीं हैं, उन तक धार्मिक घृणा की राजनीति के पहुँचने और एक पुरातन और बेहतर समाज को बीमार बना देने की कहानी है।
पिछले दो दशकों में हिंदी कथा लेखन के मंच पर तेज़ी से अपनी जगह बनाने वाले Anil Yadav की कहानी Gau Sewak उत्तर प्रदेश के सुदूर नक्सल प्रभावित आदिवासी इलाके में एक तरफ़ नक्सलवादियों और पुलिस के बीच पिसती जनता की लाचारी को बयान करती है तो दूसरी तरफ़ गौरक्षा के नाम पर होने वाली गौ तस्करी, राजनीति और पुलिस के नेक्सस की तरफ़ इशारा करती है। कैसे काम करता है ये नेक्सस? Anil Yadav.
ये दोनों ही तरह का, या कहें कि हर तरह का बड़ा, सचमुच का बड़ा नक्सल सत्ता के संरक्षण में काम करता है। नक्सलियों के नाम पे वसूली करने वाले अपराधियों के गिरोह बिना पुलिस की मदद के चल नहीं सकते। इन गिरोहों के बने रहने, सैन्य बलों के विशेष वेतन भत्तों के लिए, आदिवासियों के गांवों में लूटपाट और उन पर अत्याचार की खुली छूट के लिए नक्सलियों का या कम से कम उनके डर का अस्तित्व में बने रहना ज़रूरी है और उसे बहुत मेहनत से योजनाबद्ध ढंग से सरकारी तंत्र बनाए रखता है। यही हाल गौ तस्करी का है, जो पुलिस और अर्धसैनिक बलों की मदद के बिना संभव नहीं हो सकती। जिन हाईवेज से होकर गाय बैल बांग्लादेश ले जाए जाते हैं, उन पर पड़ने वाले थानों में पोस्टिंग के लिए बड़ी रकम की बोलियाँ लगती हैं। इस रकम का हिस्सा ऊपर मंत्रियों और अफसरों तक जाता है, लेकिन ये सिर्फ़ अरबों रुपयों की कमाई का खेल नहीं है। नक्सली और गौ तस्कर दोनों चुनाव हराने जिताने के काम में इस्तेमाल किए जाते हैं। अभी तो हिंदी पट्टी में छुट्टा गाय बैलों के झुंड घूम रहे हैं, जिनकी वजह से खेती तबाह हो चुकी है। किसान अब इन्हें पहले की तरह स्लाटर हाउसेज में बेच नहीं सकते। हाँ, तस्कर और Gau Sewak ज़रूर उन्हें पुलिस की मदद से बेच रहे हैं और चुनाव के लिए फंड इकट्ठा कर रहे हैं।
Gau Sewak कहानी के लेखक Anil Yadav. कहीं कहीं न्यूज़ फीचर जैसी लगने वाली ये कहानी पढ़ते हुए मुझे लगा कि इस एक कहानी में असल में कई कहानियाँ हैं। आदिवासियों की, नक्सलियों की, पुलिस वालों की, राजनीतिज्ञों की, देह व्यापार करने वाली औरतों की, और कहानी है इस समूचे क्षेत्र की जो दो सदियों के बीच कहीं ठिठका हुआ नज़र आता है। Anil Yadav के शब्दों में जहाँ बरसों से रुकी बाँध परियोजना के वर्कशॉप, वॉच टावर, स्टोर, दफ्तर और कॉलोनियाँ बहुत पहले हुए किसी युद्ध के अवशेष की तरह दिखते हैं। कहानी पढ़कर लगता है कि लिखने से पहले उन्होंने काफ़ी रिसर्च की होगी या फिर इस इलाके से वो बखूबी परिचित थे। Anil Yadav.
एक रिपोर्टर के तौर पे मैं इस इलाके में कई साल आता जाता रहा हूँ, बेमकसद भी जाता रहा हूँ। मैं कोशिश ना भी करूँ तो अब मुझे वहाँ की हलचलों की जानकारी मिलती रहती है अपने आप। मैं जिन दिनों वहाँ जाता था, इस कहानी का मुख्य पात्र dhamachero युवाओं के रोल मॉडल के तौर पे उभर रहा था। उसका एक पैर हिंदुत्व की राजनीति पे था तो दूसरी तरफ वो नास्तिक समझे जाने वाले नक्सलियों को भी साधे हुए था। वह आदिवासी मजदूरों की भलाई का स्वांग करते हुए उद्योगपतियों की दलाली कर रहा था। वो घोषित तौर पे Gau Sewak था, लेकिन बांग्लादेश के स्लॉटर हाउसेस के लिए गायों की तस्करी भी कर रहा था। कोई पंद्रह साल बाद एक रात उसका मेरे पास फोन आया, अरे गुरुजी हम एमएलए बन गए और आप हमको भाव ही नहीं दे रहे हैं। तब मैं उसकी धूर्तता और तिकड़म की कामयाबी पे चकित रह गया। तब ये ख्याल आया कि ये कहानी लिखी जानी चाहिए। दरअसल हमारे आसपास इसी तरह के लोग इन दिनों कामयाब ही नहीं हो रहे हैं, शिखर पे पहुंच रहे हैं।
आदिवासियों के युवा नेता से एमएलए बनने वाले dhamachero की कहानी Gau Sewak. Anil Yadav कहानीकार होने के अलावा पत्रकार भी हैं। पत्रकार होने के नाते देशकाल की घटनाओं पर उनकी पकड़ स्वाभाविक है। पत्रकार की नज़र पूरे परिदृश्य को आंखों से सोख लेती है और कहानीकार की आंख जैसे हर एक शॉट को फोकस में रखकर उसके दर्द की पूरी कहानी चित्रांकित करती है। जैसे देह व्यापार करने पर विवश एक गरीब औरत के घर खेलते हुए बच्चे के आसपास उफनती प्रसन्न ऊर्जा से भरे अहाते को देखकर Anil Yadav लिखते हैं, गरीबी के गोपनीय सौंदर्य के बारे में दो चार बातें करने का मन करता है। कुछ और सवालों पर Anil Yadav के विचार जानने से पहले आइए उनकी कहानी Gau Sewak का अंश उन्हीं की जबानी सुनें।
तभी उसका ध्यान ढलती शाम की रोशनी में विस्की के मनोहर रंग पर गया। उसने सोचा, लेकिन मैं तो यहाँ नदी के पानी के बदलते रंग और आदिवासियों के दुख में सूखते आम के पेड़ों की सच्चाई जानने के लिए आया था। मेरी मदद dhamachero जैसे विकास चाहने वाले नहीं, अपनी देह पर देवताओं की सवारी झेलने वाले ओझा और बैगा ही कर सकते हैं। उसे शहीद स्मारक पर चढ़ाए गए रेडियो की याद आई और तेज हैरानी हुई कि ध्यान कैसे चीज़ों को जीवित कर देता है, वरना वे मृत पड़ी रहती हैं। जैसे उसके कान पहली बार खुले हों, जंगल के हरियाले विस्तार से, खंडहरों से, नदी के पानी से, परावर्तित प्रकाश से, आसमान में मंडराती चीलों की उड़ान से एक मध्यम आवाज आ रही थी। मैं शायद तुम्हारे लिए अजनबी हूँ, मगर ये चांद तारे मुझे जानते हैं। शहीद वेदी पर पड़ा रेडियो दोपहर से लगातार बजे जा रहा था। और नक्सली धामा हंसा, नक्सली कहीं आसमान में रहते हैं क्या? उसने लड़कों की ओर हाथ घुमाया, अरे सर, यही नक्सली हैं जो आपकी सेवा कर रहे हैं। साले खूब मौज काट रहे हैं। बस हमको एक मुसलमान लाकर नहीं दे रहे हैं। आए, कैसा मुसलमान? उसका क्या होगा? धामा अचानक चुप हो गया। वह चुप्पी के अंतराल में रिपोर्टर के सहमत होने की उम्मीद से गर्दन हिलाते हुए ठहरी नज़र से देखता रहा। लेकिन कोई प्रतिक्रिया न पाकर पछताते हुए लापरवाही के साथ हाथ में पकड़ा गिलास पट गटक गया और बोला, ये न हो तो नक्सलियों के बड़े बड़े तोपची जंगल में बिना पानी टेम बोल जाएँ। गोली बारूद, खाना, पुलिस मूवमेंट की खबर, सभा सोसाइटी से लेकर रात में नदी पार झारखंड और छत्तीसगढ़ भेजने तक के सब काम यही करते हैं। जिस एरिया कमांडर से मिलना हो, आप नाम लीजिए, ये आपको पहुँचा देंगे। लड़कों के शराब से दीप्त चेहरों पर विनम्र सलोनापन था। वे जिज्ञासा, सौजन्य और प्रेम से इतने भरे थे कि उनके साथ चुहल करने का मन करता था। वे शर्मा रहे थे जैसे उनके कड़ियल बाप ने पहली बार किसी अजनबी के सामने उनके होनहार होने की चुगली कर दी हो। विकास जो गाड़ी चलाकर लाया था, बंदूक गोद में रखकर झेपते हुए घास नोच रहा था। उस समय वे इतने सलज्ज थे कि उनके गुंडे होने से ज़्यादा अभागे होने का विचार विचलित कर सकता था।
ये था Anil Yadav की लंबी कहानी Gau Sewak का एक अंश।
आप सुन रहे हैं Achala Sharma के साथ Cineink podcast series Kitaab Kaulum, बातें किताबों की और किताबें लिखने वालों की। Cineink के सभी पॉडकास्ट सुनने के लिए हमारी वेबसाइट पर आइए Cineink dot com.
कहानी के कुछ और वाक्य मेरे जहन में अटक गए हैं। मसलन, हरियाली और जीव जंतुओं से गुलजार डैम की साइट ध्वस्त और उजाड़ होने का सदमा कब का भूल चुकी थी। लताओं से ढके बिजली के खंबे पेड़ों की नकल करने वाले बहरूपिये बन गए थे। बाजार में आदमियों और साइकिलों को छोड़कर हर चीज गरीबी के सबसे करीबी रिश्तेदार प्लास्टिक की बनी थी। और एक जगह Anil Yadav लिखते हैं, परिस्थितियाँ ऐसी थीं जिनमें महान अवसरवादी और लंपट व्यक्तित्व बना करते हैं। कहानी का मुख्य पात्र है आदिवासी नेता dhamachero, जो गौशाला चलाने के नाम पर गायों की तस्करी करता है। चुनावी टिकट पाने के लिए किसी बेकसूर मुसलमान की लिंचिंग का मौका तलाश कर रहा है। पाठक की नज़र में वो एंटी हीरो है, बल्कि खलनायक है। लेखक की नज़र में dhamachero क्या है? खलनायक या महज परिस्थितियों की लाचार उपज?
dhamachero निश्चित तौर पे परिस्थितियों की उपज है। वो अपने कॉलेज में भ्रष्टाचार का विरोध करता है तो उसे नक्सलियों का मैसेंजर होने के झूठे केस में पुलिस पकड़ ले जाती है। उसका बाप घूस दे के उसे छुड़ाता है, लेकिन बाद में वो अपना खलनायक होना खुद चुनता है। जिन लोगों ने उसके बचपन को तबाह किया, पुरखों पर अत्याचार किया, समाज को तोड़ा, वो उन्हीं के साथ मिल जाता है। वो सिर्फ जानता ही नहीं है कि आदमी अपने से कमज़ोर आदमी का मांस खाकर ही हद से ज़्यादा ताकतवर बन पाता है, बल्कि इस पर अमल भी करने लगता है। इन दिनों आदिवासियों में जो परिवर्तन आ रहे हैं उसको देखते हुए इसे समझा जा सकता है। उनमें सबसे खास बात है कि वे अपनी महिलाओं के साथ और बच्चों के साथ वही व्यवहार करने लगे हैं जो मुख्यधारा के लोग या सवर्ण हिंदू करते हैं। यह गौरतलब बात है।
Anil Yadav की दृष्टि पत्रकार जैसी निस्संग और निर्लिप्त है। कहानी का रिपोर्टर भी, जो कहानी का कथावाचक या सूत्रधार है, अपनी आँखों से आसपास फैले भ्रष्टाचार, गरीबी की लाचारी और राजनीतिक मंच पर हो रहे सांप्रदायिक खेल को देखते हुए भी खामोश रहता है। उसकी मौजूदगी में dhamachero एक युवा मुसलमान लड़के को लिंचिंग के इरादे से जबरन अपनी कार में बिठाता है। तब भी वो कुछ नहीं कहता। हाँ, जब वो लड़का dhamachero के चंगुल से भाग निकलता है, वहाँ Anil Yadav लिखते हैं कि कहानी का रिपोर्टर हंसना चाहता था, मगर सख्ती से मुँह बंद किए बैठा रहा, क्योंकि ये सख्ती उसके व्यक्तित्व में जाने कब से समाई हुई थी, जिससे उसकी नौकरी और जिंदगी चल रही थी। क्यों खामोश रहा रिपोर्टर? क्यों नहीं उसने dhamachero को रोका, टोका, उसका विरोध किया?
देखिए, दुनिया भर में रिपोर्टर अपने सोर्सेस के बारे में बहुत से अप्रिय सच जानते हैं, लेकिन चुप रहते हैं। आपको फोटोग्राफर केविन कार्टर की उस तस्वीर की याद होगी जिस पे उसको पुलित्जर प्राइज़ मिला था। एक भूख से मरती हुई बच्ची के गिर पड़ने का इंतजार एक गिद्ध कर रहा है। वो उस बच्ची को बचाता नहीं है, सिर्फ तस्वीर खींच के चलता बनता है। इस कहानी का जो रिपोर्टर कैरेक्टर है वो एक प्रोफेशनल पत्रकार है, एक्टिविस्ट नहीं है। dhamachero उसका सोर्स है, एक पावरफुल प्रैक्टिकल सोर्स। कल उस आदिवासी इलाके में कोई भी घटना होगी तो वो सिर्फ सूचना नहीं देगा, बल्कि खबर निकालने के तमाम सरंजाम भी जुटाएगा। अच्छे रिपोर्टर अपने सोर्सेज को हर हाल में बचा के रखते हैं। रही रोने और हंसने की इच्छा रखते हुए भी सख्ती से मुंह बंद रखने की बात, तो ये आदत पत्रकारों को पड़ जाती है, क्योंकि वे जिन मीडिया संस्थानों में काम करते हैं वहाँ करियर के पहले दिन से शोषण, भेदभाव, मैनेजमेंट की खराब नीतियों के खिलाफ खामोश रहने का प्रशिक्षण भी पाते हैं। वे खुद से बेखबर रहते हुए ही सबकी खबरें दे सकते हैं। इन दिनों गोदी मीडिया के पत्रकार धार्मिक नफरत, अफवाह, अंधविश्वास फैलाने के साथ मोदी सरकार का एजेंडा आगे बढ़ाने वाले गुलामों में बदल दिए गए हैं। वे ऐसी ऐसी कहानियां सामने लाते हैं जिन्हें सरकार या सत्ताधारी पार्टी सोच भी नहीं सकती। इनके खिलाफ अपवाद के ही तौर पे कभी किसी पत्रकार की आवाज़ सुनाई देती है। और तो और, एक्टिविस्ट भी सिलेक्टिव ढंग से काम करते हैं। अन्याय और अत्याचार का विरोध करने वाली पार्टियों और संगठनों के भीतर भी अन्याय की कहानियाँ चलती रहती हैं। ये दुनिया ऐसे ही विडंबनात्मक ढंग से अपना काम चलाती है। आदमी दूसरों में जिन चीज़ों से सबसे अधिक चिढ़ता है, बिदकता है, दरअसल वही उसकी अपनी खास कमजोरियाँ भी होती हैं।
Anil Yadav. Anil Yadav की Gau Sewak 2020 में Rajkamal प्रकाशन से छपी है। Gau Sewak में एक प्रसंग के आरंभ में वो लिखते हैं, आदमी हो या चीजें अगर बहुत दिनों तक लगातार उपेक्षित होती रहें तो अंततः एक जिद्दी किस्म का सौंदर्य पा जाती हैं। उन्हें देखने में पुरानी आंखें काम नहीं आती, उन्हें उनकी शर्तों पर ही समझा जा सकता है। तो मेरी जिज्ञासा है कि उत्तर प्रदेश के जिस आदिवासी क्षेत्र का Anil Yadav ने कई बार दौरा किया, जितना देखा और समझा, उस पर कहानी लिखी, वहां अब स्थिति क्या है? क्या कुछ बदलाव आया है?
देखिए, बदलाव तो हर जगह हमेशा होता रहता है, लेकिन अन्य आदिवासी इलाकों की तरह वहाँ हालात और बदतर हुए हैं। सरकार, पुलिस, प्रशासन की मदद से बड़ी कंपनियाँ वहाँ के संसाधनों को हड़प रही हैं। सिर्फ ये काम कंपनियाँ ही नहीं कर रही हैं, आसपास के शहरों और दूसरे राज्यों के संपन्न नागरिक भी जंगली, जंगल विभाग के साथ मिलकर आदिवासियों की ज़मीनें कब्जा कर रहे हैं और उनके उत्पीड़न को, उनकी दुश्वारियों को और बढ़ा रहे हैं। दस साल पहले मेरा एक कहानी संग्रह आया था, नगर बधुएं अखबार नहीं पढ़ती। उसकी लीड कहानी वेश्याओं के बारे में है, लेकिन उसमें एक कहानी है दंगा भेजियो मौला, जिसमें दिखाया गया है कि कैसे बहुमतवादी राज्य बाढ़ में डूबते हुए मुसलमानों की उपेक्षा करके उनसे छुटकारा पा लेना चाहता है, उनको मार डालना चाहता है, लेकिन मुसलमान खत्म नहीं हुए। इस बीच के समय में बदलाव ये हुआ है कि अब मुसलमानों को, मुसलमानों और अन्य कमजोर तबकों का नरसंहार करके सत्ता पाने का एक पूरा इकोसिस्टम विकसित कर लिया गया है।
Gau Sewak का अंग्रेजी अनुवाद भी जल्द ही प्रकाशित होने वाला है। Gau Sewak पुस्तक रूप में प्रकाशित होने से पहले 2019 में हंस में लंबी कहानी के रूप में छपी थी और इसे हंस कथा सम्मान भी मिला। मेरा सवाल था कि जब से ये कहानी छपी है तब से लेकर अब तक पाठकों की, आलोचकों की और जिस इलाके के हालात की ये कहानी है वहाँ के लोगों की क्या प्रतिक्रियाएं रही हैं?
जी, मुझे एक प्रतिक्रिया की याद आ रही है जो हंस कथा सम्मान के ही मंच से एक hindi के प्रसिद्ध लेखक और बुद्धिजीवी ने दी थी। वे बहुत नाराज़ थे कि कहानी का लेखक जंगल में खड़े ट्रकों के भीतर सुहाग कक्ष, नक्सलियों के नाम पे वसूली और dhamachero के साथ रिपोर्टर का औरत के पास जाना दिखाकर कौन सा साहित्य रच रहा है। यह कैसी फूहड़ और अश्लील कहानी है। वे अपनी पाखंडी नैतिकता से लबालब थे। वे अपने आसपास की सच्चाइयों को देखने के बजाय चाहते थे कि सब कुछ उनके जैसे किताबी कम्युनिस्टों की तथाकथित वर्गीय दृष्टि के हिसाब से ही लिखा जाना चाहिए। hindi में इन दिनों आलोचना मूर्छित है। अगर आलोचक इस कहानी के बारे में बात करते तो उन्हें गायों की तस्करी और मुसलमानों की मॉब लिंचिंग पर एक पक्ष चुनना पड़ता, तब वे मुश्किल में फंसते। इसलिए कमोबेश चुप ही रहे। आजकल आलोचना के बजाय प्रायोजित समीक्षाओं का दौर चल रहा है। बुद्धिजीवी घटिया लेखन की और एक दूसरे की तारीफ़ करते हैं, फिर जल्दी ही विश्वसनीयता खोकर हास्यास्पद हो जाते हैं। उनका हास्यास्पद होना ही सबसे बड़ी उम्मीद है, जो बताता है कि रचनाओं का मूल्यांकन करने की एक और प्रवृत्ति सक्रिय है और अपनी जगह बना रही है। पाठकों से मुझे हमेशा अपनी काबिलियत से ज़्यादा प्रशंसा मिलती रही है, लेकिन ये जिस इलाके की कहानी है वहाँ के लोग इन सच्चाइयों के बारे में मुझसे ज़्यादा जानते हैं। मैंने तो सिर्फ उन सच्चाइयों को शब्द दे दिए हैं।
Anil Yadav जो कहते हैं कि मैंने तो सिर्फ उस इलाके की सच्चाई को शब्द दिए हैं। जैसा कि उन्होंने जिक्र किया, Gau Sewak से पहले उनका एक कहानी संग्रह प्रकाशित हो चुका है, नगर वधुएं अखबार नहीं पढ़ती। इसके अलावा पत्रकारिता के क्षेत्र में विभिन्न विषयों पर उनके लेखों का एक संग्रह है, सोनम गुप्ता बेवफा नहीं है। 2018 में जब Anil Yadav को इस पुस्तक के लिए अमर उजाला का शब्द सम्मान मिला था तो उन्होंने लिखा था, मेरे मन में एक लंबी सुरंग है, मैं लेखक होने के रास्ते में हूँ, उस मोड़ पर जहाँ सारा रोमांस हवा हो जाता है। एक सतत बेचैनी बाकी सब कुछ को झकझोरते हुए मटमैली आंधी की तरह मन के अंतरिक्ष में फैलती जाती है। लेखन आपके जीवन के पुराने ढर्रे और प्रिय चीजों की कुर्बानी मांगने लगता है। दे सकते हो तो दो और अंधेरे में टटोलते गिरते आगे बढ़ो, वरना अपनी डेढ़ किताबों और अपराध बोध के साथ गाल पर उंगली धरे राइटरनुमा पोज देते हुए फोटो खिंचाते रहो। तो देखें कि 2021 में Anil Yadav इस सवाल का क्या जवाब देते हैं कि लिखना उनके लिए क्यों ज़रूरी है।
मेरे भीतर लिखने की कोई मजबूत ड्राइव या आकांक्षा नहीं है।
मुझे कड़वी दवाई खाने की तरह मजबूरी में लिखना पड़ता है। मैंने लिखने की इस बीमारी को दबाने की बहुत कोशिश की, लेकिन अब ये एक जैविक मसला बन चुका है। अगर मैं लंबे समय तक कुछ ना लिखूं तो पहले पेट, फिर पूरे शरीर में दर्द होने लगता है, सिर उड़ने लगता है, हर चीज़ पर झुंझलाहट होती है। मुझे लगता है मैं आदमी से जानवर में बदल रहा हूँ। मेरे लिए लिखना ज्ञात से अज्ञात की ओर, उलझन से समझदारी की ओर चलने की एक यात्रा है। इससे मेरे भीतर नया स्पेस बनता है और बहुत राहत मिलती है। खुद को अभिव्यक्त करने पे ही ज़िंदगी सहनीय लगती है।
Kitaab Kaulum में Anil Yadav के विचार सुनकर इतना अंदाज़ा तो आप लगा सकते हैं कि वो निर्भीक और बेबाक हैं। कम शब्दों में बहुत कुछ कहते हैं, जैसे किसी इलेक्ट्रॉनिक समाचार माध्यम को साउंड बाइट दे रहे हों। लेकिन रियायत किसी को नहीं देते, न खुद को न जमाने को। समकालीन hindi कथा लेखन के बारे में Anil Yadav की राय क्या है?
ये गौर करने की बात है कि पिछले 20 सालों में इतने परिवर्तन हुए हैं जितने भारत में हज़ार सालों में नहीं हुए। इसलिए hindi फिक्शन की दुनिया में इन दिनों बहुत ऊर्जा और बेचैनी है। इन दिनों सत्ता की ताकत से वो हिंदुत्व, वो संस्कृति और वो सामाजिक आचरण हम पे थोपा जा रहा है जिसे हम जानते तक नहीं थे। ये एक बहुत अजनबी सा समय है जिसमें बहुत कुछ धुंधला धुंधला नया बन रहा है, पुराना मिट रहा है। ये संकट का समय है और संकट के समय में हमेशा अच्छा साहित्य लिखा जाता रहा है। बहुत से युवा सामने आ रहे हैं जो अपने समाज की हीनता के कारणों को स्वीकार करते हैं, उन सच्चाइयों से आंखें मिलाना चाहते हैं जिनसे भागने का अब तक चलन रहा है। इनमें से एक है औरतों के प्रति बदलता हुआ उनका नज़रिया। वे तकनीक और बाजार के शिकार भी हो रहे हैं और उसी का अपने पक्ष में इस्तेमाल भी कर रहे हैं। मुझे लगता है कि hindi में कुछ बड़े लेखक बन रहे हैं और एक शक्तिशाली साहित्य सामने आने वाला है।
संकट के समय में हमेशा अच्छा साहित्य लिखा जाता है। आने वाले समय के प्रति आशावादी ये थे Anil Yadav, जिनकी लंबी कहानी Gau Sewak पुस्तक रूप में 2020 में rajkamal प्रकाशन से छपी है। यहाँ उनकी एक और किताब का जिक्र करना चाहती हूँ, जो एक यात्रा वृत्तांत है। वह भी कोई देश है महाराज। भारत के पूर्वोत्तर राज्यों का ये सफरनामा अपनी अनूठी शैली के लिए खासा चर्चित रहा।
आपको शायद याद हो कि Cineink Kitaab Kaulum के एक एपिसोड में Pervaiz Alam ने दुनिया भर के कुछ मशहूर सफरनामों का जिक्र किया था। आज Pervaiz Alam उनमें से एक खास सफरनामे की खास चर्चा करेंगे।
Kitaab Kaulum पॉडकास्ट में शामिल होने का एक बड़ा फ़ायदा तो जाहिर है, एक से एक नई पुरानी किताब और उसके लेखक से परिचित होना। साथ ही एक फ़ायदा है कि तलाश करने निकले हैं आप मोती और हीरों की पोटली हाथ लग जाती है। जब मैं hindi Urdu के मशहूर ट्रैवलॉग्स यानी कि यात्रा वृत्तांत या सफ़रनामे खोज रहा था, तभी पता चला कि कभी सुप्रसिद्ध फिल्मकार, पत्रकार और लेखक Khwaja Ahmad Abbas ने एक किताब लिखी थी, Musafir Ki Diary, जिसमें उन्होंने 1938 की अपनी विश्व यात्रा का तफसील से ब्यौरा दिया है। पता किया तो मालूम हुआ कि स्कॉलर्स की नज़र में ये किताब दरअसल Urdu का पहला मॉडर्न सफ़रनामा है। किताब खरीदने की कोशिश की तो मायूसी हाथ लगी, और तो और किताब पढ़ने तक को मैसर न थी, मतलब आउट ऑफ प्रिंट। दोस्तों ने मशवरा दिया Urdu वेबसाइट रेख्ता पर चेक करो, जहां Urdu की नायाब किताबों को डिजिटाइज करके लगाया जा रहा है। खुदा भला करे रेख्ता का, Musafir Ki Diary वहां मिल गई। मैंने किताब पढ़नी शुरू की तो बस ख़त्म करके ही दम लिया। किताब क्या है साहब, जामे जमशेद है, जिसके ज़रिए आप पर पूरी दुनिया की खिड़कियां खुलने लगती हैं। Musafir Ki Diary दूसरे विश्व युद्ध से पहले का सियासी और सामाजिक मंजरनामा है। Khwaja Ahmad Abbas का ये सफ़रनामा 1940 में छपकर मंजर आम पर आ गया था। सोचिए उस वक्त जिसने इसे पढ़ा होगा वो तो मालामाल हो गया होगा। Khwaja Ahmad Abbas अब से तकरीबन तिरासी साल पहले यानी कि 28 जून सन 1938 को बम्बई से पानी के जहाज़ पर रवाना हुए। पाँच माह सफ़र में रहे, पच्चीस हजार मील तय करके दुनिया के सत्रह देशों की सैर की। क्या क्या शहर देखे, Colombo, Singapore, Hong Kong, Shanghai, Nagasaki, Kobe, Tokyo, Vancouver, Seattle, Los Angeles, New York, Geneva, Venice, London, Paris, Munich, Vienna, Budapest, Bucharest, Istanbul, Angora जिसे अब अंकारा कहते हैं, बगदाद, करबला, बसरा और कराची। अब जरा ये भी सुन लीजिए कि खर्चा कितना आया, पूरे साढ़े तीन हजार रुपये। जिन शहरों के अभी मैंने नाम लिए उनमें से कुछ एक को तो मैंने भी देखा है, लेकिन अब्बास साहब को पढ़कर पता चलता है कि 1938 की दुनिया आज की दुनिया से किस कदर मुख्तलिफ थी। अब्बास साहब का अंदाज़े बयां भी बहुत ही दिलचस्प है, लगता है कोई किस्सा सुना रहे हैं। और तभी मैंने फैसला किया कि उनके सफ़रनामे के ये किस्से आप तक भी पहुंचने चाहिए। तो अब खुशखबरी भी सुन लीजिए।
और खुशखबरी ये है कि बहुत जल्द Cineink podcast पर आप Musafir Ki Diary को Pervaiz Alam की आवाज़ में एक सीरीज की शक्ल में सुन सकेंगे। इंतज़ार कीजिए और फिलहाल हमें ये बताइए कि Gau Sewak के लेखक Anil Yadav के साथ Kitaab Kaulum में आज का एपिसोड आपको कैसा लगा। हमारा पता है post at Cineink dot com.
याद दिला दूँ कि Kitaab Kaulum में शामिल किताबों और लेखकों के विचारों के लिए Cineink जिम्मेदार नहीं है। अगले एपिसोड में एक नई किताब के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। Achala Sharma को अनुमति दीजिए। नमस्कार।
आप सुन रहे थे Achala Sharma के साथ Cineink podcast series Kitaab Kaulum। ये पॉडकास्ट एप्पल, स्पॉटिफाई और गूगल के अलावा दूसरी ऐप्स पर भी मौजूद है। यूट्यूब पर भी Cineink के सभी प्रोग्राम सुने जा सकते हैं। सुनिए और सब्सक्राइब कीजिए। सर्च में सिर्फ आपको Cine Ink टाइप करना है, C I N E I N K. पूरी जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट पर आइए, Cine Ink dot com.